संसार हल्लाउने खतरनाक पन्रताना साहारू चंगेज खांग इनका भाबू लडाकू थिये तेरा बर्षक उमेर मा भाबू मारिये बची इनी आफनो समु शाहित जंगल मा लुखे जंगल मा भगभगई बसनो पर्यो तेही जंगल मा नई इनका दाजुले मत्तों बंदा ठुलो भगई काले यो जाती को सर्दार महों भने पची तेही बेला तीरा बर्षक उमेर मा इनले भालाले हानेरा दाजु को हत्या करे सानई देखी इनी शाहर सी थिये उनको जन्म एगार से बैसट्थिमा भगधियो उनको पास्तविक नाम तेमुजीन थियो इनी दिन भरी घोडा कुदाउन रो घोडा मा शुतेर निंद्रा पुर्याउन शकते इनले साहिनिक लापनी यस्ते ही तालिम दिये का थिये चंगेज खां एक मंगोल सा सकते इनी आफनोह दिन स्विकार नगर्ने राजा रसाहिनिक लाए अतिने कुर्य यातना दिन थि उनी हार भनने सब्दने सुन्न चाहां दैने थि उनले कुने पनी युद्धा हारे नन युद्धा सुर हुनो अगावई उनी एस्तो कुर्य आतंक मचाउने गर्थे कि कती देश्त उनी युद्धा गर्ना कहेगो थाबाउन साथ आतंक को भर्मा हार्शुईकार गर्ने गर्थे जोखिमर खत्रासंगा खेलना चंगेज खालाए मन पर्थे उनी मारी दिन थे इनले युद्धा मा लगभग चार करोड मानी शरूलाए मारी उनको आतंक को उकारन ले विश्टो को जनसंख्या एगारा प्रतिशत घट्यो रह इनले पुरा धर्तिको 22 प्रतिशत गुबाग जितेगा थिये इतिहांसमा कुरुतम सासक को नाम मा चंगेज खाला को नाम सवई भंदा माथी रहन गएगो छा अउरंग जेब बाबर जहां भारतमा मुगल सामराजे को सस्तापक थिये तिहां अउरंग जेब मुगल सामराजे को पतन को कारण बने अउरंग जेब मुगल सामराजे का महान सम्रार थिये रा उनको समय मुगल सामराजे को सम्रितिको स्णिम युग थियो भने बने बने उन चल तर अउरंग जेब को हट रा हिंदु हरुप प्रती बिरोदी ब्यभार को फल्सरुप उनी मुगल सामराजे को पतन को कारण बने। अउरंग जेब सहाजागा का तेसरा छोरा थीए। आपनो बाभु सहाजालाई अउरंग जेब ले कैद गरे र अपना दोई भाई हरुलाई मारे र राजगदि मा थे अधिकार जमाई। आफना बाबु सहा जाला इनले जेल मा थुनेर भोगई मारेगा थी ये शरी उनी हिंदुस्तान का एक छत्र सम्राट बने अवरंग जेव का पुर्वज अकबर आदिशासक हरुली भारत ले जुन सम्रित दिप्रदान गरेगा थी अवरंग जेवले तेसमा ब्रिद्धित उनले हिंदु हरु माथी जजिया कर लगाउन का साथे भईंकर अत्यचार गरे उनको अन्याय पुण कार्य हरुका कारनले उनको मिर्तु गुपंद्र सुरा बर्ष पचिने मुगल सामराज्य को धाम अस्तायो अडोल्फ हिटलर कुने ही ब्यक्तिको मुल्या उनका लागी यही मात्तो गोतिये न उनले यवदी का विरुद्ध मा धेरे इकड़ा नियम हरु बनाये यवदी माथी उनले एती धेरे अक्त्याचार गरे भनी साथ्य छाईना यवदी मात्र हैना मानब जाती माती नेई उनको नितिको कारनले ने दोस्रो विश्यविद्ध स्थुरु आरियन सर्वोच्च जाती हो र अरुलाई घिना गरे रपनी आफु महान बन्न सकिन्च सफल होन सकिन्च बन्ने उनकु नाजी बादी सोचली गर्दा खेरी लाखों मानी सरुको जियान गयो साठी लाख बन्दा बड़ी यहुदी को मिर्तु भयवने पांच लाख सर्व साधन हरु मारी जब हिटलर ले हारे तब अरका ताना सा इस्टालिन को लाल सेना बरली इन छिर्यो तब हार निश्चित देखे बची हिटलर को मनमा युटा भायनक बिचार आयो जब हरु आरका बाट शाषित हुनुमंदा मर्नो रामरो उनको एस्टो सोच आयो रा उनले सारा जब्मन जन्तालाई मारने युजना बनाए मारने निश्चित जस्तो भयवची एक ब्याक्तिले हिटलर लाई समझाए जर्मन जन्ता हजारों बर्स सम्मा बाचे रहा हजिर को गुर्गान गाउने छनुम तब हिटलर ले युजना लागो गरेनन उनी युजना बाट पची हटे रहा अंके मा आफूर आफनी प्रेमी का इभा ब्राउन ले चाई आत्माहत्या गरे एडोल्ब हिटलर को नाम मानब इतिहांस मा एक क्रूल सासक को रुप मा लिनी करें छा इस्टालिन उनले सोबियत संग मा उन्नाइशो तिर्पन्न सम्म सासन गरे उनको सासन काल मा लाखों जन्ता हरू भोकले मरे भोकले जती मरे त्यो भंदा बड़ी उनले गोली हानेर मारे दोसरो विश्योगदामा संसार मा जती मानिस मरे त्यो भंदा बड़ी इस्टालिनले रूसमा मारे हिटलर ले बिरोदी हरूलाय मारे तर इस्टालिनले आफनी देश का आफना जन्ता हरूलाय चानी चानी गोली हानेर भूटे उनी आफनो भिलोद गरने जो को हिलाई पनी छोड़ दे लेधे उनी हरलाई बुर्जुवावंदै उनी गोली ठोकेरा मारनी करते वानेंच उनको आलोचना गरेकाले मैक्सिम गोर किलाई समेत उनले मारना लगाए उनलाई मानवी तिहासको सवई भंदा खूर सासक मद्दे एक मानेंच अन्य ताना साले भंदा धेरेई राजनितिक सक्तिको प्रयोग उनले करेगा थी उनको 24 बर्षको सासन मार 20 लाख भंदा धेरे मानी सर्थ उनले अफनी देशका मारे प्रिथिवी नारंशा प्रिथिवी नारंशा एक महत्तो कांग सी रस्तुरो राजा थी नेपाल को गोर्खा जस्तो माटाले बने को दरबार मा बसने सानो गाउले राज्ये का राजाले पीशो को सुपर पावर बिल्टीस संग समेत युद्ध गरेर नरामरु संगले हराएगा थी इनी विशाल नेपाल का संस्तापक हुनुका साथ ही एक भायन क्रूर ताना साब बनी थी इनले नेपाल एकीकरन गर्ने क्रम्मा कृतिपूर भिजाए गरे पची तिहांका जन्ताको नाकर कान काटेरा गाला काला पारेरा सत्र धार्नी बनाएगा थी रो यो सत्र धार्नी नाकर कान थुपारेगा थी आफुले जिदे पजी इनले नुआ कोड़का सासक चेहन तराना को जिमदै इछाला काड़ेगा थी नेपाल को संस्तापक भायता पनी उनको कुरुता भने नेपाली जन्ताली बिर्शनी छाए अगस्टो पिनोशे चिलियन आर्मी का जर्निल भायकर ब्याला सेप्टेमबर एगारा उन्नाइसे तिरहत तर्मा उनले कूगरी सत्ता आफनो हाट मनी सुरु देखिने इस साहिनिक सार्षकले आफनो राजनेतिक बिरोदी हरलाए तहल अलगा उन धाले विमिनन प्रतिवेदन रानुसन्दान को आदने हो वने उनको साषन काल मा तेरेई भन्दा तेरे व्यार्तिको ज्यान करूँ तेस्टमा मुलार बच्चा आरुगो समेत ज्यान गए तेस्ट ए आर्थिक शुधार्को नाममा उनले राज्य नियंत्रित उद्धो घरूर तिन से मुद्धारों अजय थांती रहे गाशन। उनलाए अतिने भरष्टचारी को रूप माले इंचा। उनले आपनों पद्र सक्ति को तुरूपवयो गरी अथास संपती बटु लेगा थिये रहा कती मानिशरुलाए मारेत इसको कुने हिशाव में चाये। पोलपोड पोलपोड को सिक्षा नोहम पेनहमा वायगो थियू। उनले सरकारी छात्र प्रिति प्राप्तगरी रेडियो तथा इलेक्ट्रिकल प्रविदी अध्यान का लागी पेरिस गए। तरह त्यां उनी कितावी अध्यान भंदापनी कम्यूनिस्ट बिचार धारबाट प्रभाविद भए। उन्नाइशे तिरपन्नमा कमबोडिया फ्रके बची कमबोडियन कम्यूनिस्ट पाठी यूनाइटेट खमेर इजार अक्मा आबद्द भए। उनी बोधिक ब्यक्ति हरुलाई घिना गर्द थी। पची वर्कर पाठी अफ कम्यूनियन्स को माहसाची प्रभाविद भए। पोल्पोड तीर वर्ष शार्वधनिक रूपमा देखा परें। उनको पाठी लाई खमेरूज को नामले बनी जानी जानी जा उन्नाइशे चायत्तर मां श्यानुक पची पोल्पोड सरकार तथा राष्ट प्रमग बने। उनी राष्ट प्रमग बने जन्ताले अत्तिने दुख पाए। उनको अत्याचार सही नसक्त मुथियो। आपना बिरोदिहर लाई स्वामिक कुरूपमा अत्यागर आयो। लगबग 10 लाग कमबोडियन जन्ताको अत्याको उनी आरोपी जान। उन्नाइशे उन्नाशी मा उनलाई आपने मांचे मारेको वारूपमा मिर्तुदंड को सजाए भाय। उनले इसको बिरोद्गरे रा भुमिकात भार क्याम गरन धाले। उनलाई अन्त था 1997 मा पक्राव गरियो। उनी एक निरंकुष्र कूर सासक कुरूपमा चिन्नी जन्जाद। माव सेतोंग। चाइनीज सिबिल वार का भिजेता माव जेदोंग। चिन्या कमिनुस्ट पार्टी का नेता थी। उनले सिबिल वार मा कमिन तांगलाई हराई। चाइनीज कमिनुस्ट पार्टी को पहिलू अध्यक्षे समेल भाय। उनले विश्यो का सक्तिसाली राष्ट चीन को चग पसाले का थी भनें ज़ posis सामाजीक आर्थिक र सांस्क्रितिक सुधार गरे गुपनिव मानने गरें चो यद्डेपी उनका कतिबये काम को चीन भीत्र रा बाहिरसंवे ना भयको चा चीन को सामाजीक सामस्क्रितिक सुधार को नाम मा इनले लाखहु इस्टानी ले जतिने मानीश अरुगो नरसम महार गरे उन्नेशो उन्नान सत्तरी मां उनले चीन मां सांस्क्रितिक क्रांती सक्य को गोष्णा गरे नुग शेप्टेमबर उनेशो चैत्तर मां इक कूर ताना साकू रिदय घात को कारण ले मिर्तुर है लियोपोल्ड बेल्जियम का राजा लियोपोल्ड सेकेंड ले अफ्रीकी देश कंगो मां लगभग 25 वर्ष समसासन गरे एस बीच मां उनले मानिश को भरपूर सोसन करे काम बनाए र यूरोप ती र बेची दिन थे घरे काम गराउं थे यातना दिन थे कईयों दिन सम्भा भग भग है राखते भग र रोगली अनी अती काम को कारण ले उनी मानिश अरुलाई मार नेगर ते 1924 को जन गणार आनसर कंगो गणा राजियमा लगभग 1 करोड यह चावी पनीच चन तिराशी प्रतिशत अनेको रोगली ग्रसी चन लियोपोल्ड शेकेंड लाई मानवी त्यांस मां सब इभंदा गुरूतम सासत मानें चन एटिला दिहों एटिला घूर सासत थिये उनी जहां आक्रमण गर थे तियां एक जनलाई पनी जीवित छोड़ देने थिये उनने रोमको ग्रामिली इलाकामा आक्रमण गरे रा पूरई गाउं र तिनका बच्चा बुडा बुडी महिला केटा करी शबलाई मारे शत्तक अलागी उनले आफने भाईलाई पनी मारे का थिये वो आफनो विभागो रात्माने मरने इक्रूर सासक को नाम हो एटिला दिहों अलेकजेंडर मेसोडोन का सासक अलेकजेंडर को जानमा तेशेट हबबीस बिशीमा मेसोडोनिया मा भाय गोतियों उनी एक महत्तो कांग शी ब्यक्ति थिये उनले आफनो धेरे जस समय शाईनी अभ्यास्त मा बिताए उनी धेरे संकार रिशा मानिस्तिये इ उनी और देशला जितनकालागी तेहां आतंगम बचाऊं थे ग्रीश जितनकालागी उनले छाज्जार मानिस्तिको जियान लिए 30,000 मानिस्ति दास बनाये वान्ने गरींच हुनि शुन्दर थिये राति उन बेवगांका कालोर औरको नील उन्तियों इनलाई पनी मानवित्य मैं नासका सालो चीन ने करी रोमानिया का राजा वलाद्ध टेकरस इनलाई बैड़ टेकस इंपलादद ऊर्को नाम बाट बनीक्स gratis उन्नैंसे 1100 चमा ट्रांसिल्मानी आमा विदा 치्मों में इनको जन्म भायो इंग्यास उनलाई कुरूर दंड दिने राजा कुरूप मा भुजने गरिंच, वन्ने गरिंच, उनि मानिस को मुटु निकालेरा उसको अनुवार छत प्रिक्षत पार ने गर थी, जर्मन कभितामा उनको बारेमा लेखीए घोछ, उनि मानिस को रगत पियुने गरते, उन्डे आपनो कुरूतम शबई हद पार गरेका थी उनले 20,000 जनता मैला बच्चा पुरुष सरुगो छाला काडेर तातो पानी मा उमालेका थी जसले उनको विरोद गर थी तिनलाई उनी आगमा जलाउं थी तिनका शरीर मा किला ठोकी दिन थी रा अंदो बनाउं थी फांसी मा जुन्द्याउते पान ट्युटेरीबल को नाम लिपनी इत्य हांसमा चिने झेंचा उनलाई मानिष लाइपाश लिव फांसी दिनंआ मा एकदमे रूची थियो उनी हरेक दिन जब सम्मा एक पज्जार् मानिष लाइष यातन देने थी ता ब सम्मा उनलाई खाना नही रूच दे नहीं खाना खानदे खानदे ने थी सत्ता प्राफ्त गर्नका लागी तेरा वर्ष घुमेर माने उनली आपना काका एई एलाई लाई वोका कुकुर हरुको बीच मा भैंगी दिये गा थी उनी कुकुर बिराला लाई भित्तामा ठोकी ठोकी मारने गर थी तड़ पीर मरे को देखेर उनी आनदालीन थे मायला को बलतकार सबाई को अगाडि गराउँ थे रव बलतकार गराया पाची मायला लाई फासी दिन थे इतिहांसले उनलाई पुल्टम राजा को रूपमा भुजे कोचा किंग फेरोन मिश्रका राजा किंग फेरोन एक स्वार्थीरा अभिवानी राजा थिए उनी आफईले भगमान मान्थे रा मानिश ले आपनों पुजागर्न बाद्दे बनाऊ थे जुन मानिश ले पुजागर्न अर्ष्विकार गरते तिनलाई उनी तेरे खतरनाख र मान भिय दंड दिन्थी बन निगरी चा उनी मरे पचिए उनको लास लाइ उन्हे जमीन या आगुली पिरिया करम गर्न अर्ष्विकार गर्यु मैक्स मैलियन रोबे स्पेयर उनको जन्मा 1708 नमा अगस्त पंद्रमा भायको थियो। उनी कूर सासक भनी परिचित थिये। उनी कुने पनी मानिस माती भरशा गर दयने थिये। बिना कुने जांच बुद संका गरेको मानिस को ताव को कार थिये। ये सरी मानचे को ताव को कार थिये। इनले जिलोटिन न ब्रेकिंग नियुज मात्र है न विज्ञान खगोल विज्ञान इतिहांस कथा आत्मा कथार जीवनिका चाथे ब्रमांड का रहस्यारु और जीवन्द्र जगत का अनेक रोचक प्रसंगारु येस चानल नियुज फटा फटमा प्रस्तु धोने गर्चन येस्तेई येस्तेई वेडियो करागी हामिलाई सब्सकाइब गर्न होला र नया वेडियो सर्व प्रथम हिर्न करागी नोटिफिकेशन प्राप्त गर्न बेल आइकन पनी दबाउन होला झाल, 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 प्रसंगार को बच्त गर्न प्रसंगारु था सब्सकाइब और वेडियो करागी हाँ